माया नगरी मुंबई में हुआ प्रीमियर लीग का धवा के तरा अगाज और इसके पहले ही मुकाबले में मुंबई इंडियन्स के कप्तान हर्मन प्रीत कौर के बल्ले ने रच दिया है एक बड़ा इतिहास सीजन ओपनर में कौर की खौफनाक बल्ले बाजी से गुजरात जाइंट्स ने पूरी तरह से घुटने टेक दिये और इसी बीच एक ऐसा अनोखा कीरती मान बना जिसने सभी को हैरान कर दिया तो आखिर कैसे हर्मन प्रीत कौर की तूफानी बल्ले बाजी ने डिवाई पार्टेल स्टेडियम में फैंस को किया जूबने पर मचबूर इस रिपोर्ट में हम आपको देंगे पूरी जानकारी मुंबई के डॉक्टर डिवाई पार्टेल स्टेडियम में एतिहासिक वुमेंस प्रीमेर लीग का पहला मुंबई इंडियन्स और गुजरात जाइंट्स के बीच खेला गया जहां गुजरात की कप्तान बैथ मुनी ने टॉस जीत कर पहले के इंदाजी का फैसला किया लेकिन उनका ये फैसला उनहीं की टीम पर भारी पड़ा हालाकि एमाई की शुरुआत कोई खास अच्छी नहीं रही और यास्तिका भाटिया सस्ते में पवेलियन लौट गए पील का अगास किया आते ही बिना देर लगा एक कौर ने स्टेडियम में चौकी की परदर्शनी लगा दी ग्राउंड के चारों तरफ हर्मन प्रीत कौर का धमाके दार प्रदर्शन जारी रहा चाहे डोमेस्टिक हो या फिर अंदुराश्टिय इस तरका के इंदाज हर किसी पर हर्मन प्रीत कौर का बल्ला जम कर बरसा गुजराद जायंट्स की टीम इससे पहले कुछ भी समझ पाती हर्मन प्रीत कौर ने तब तक काफी ताबर तोड मचा दिया था तीस गेंदों में 14 चौकों की बारिश करते हुए हर्मन प्रीत कौर ने WPL के पहले ही मुकाबले में 65 ठोग दिये और इसी बीच अपनी पारी के दौराण उन्होंने एक बड़ा इतिहास भी रच दिया दरसल मुंबे इंडियन्स की पारी के 15 वे ओवर 16 वे ओवर के दौरान कौर ने एक नहीं दो नहीं तीन नहीं बलकी लगातार साथ गेंदों पर साथ चौके ठोग दिये इसमें से तीन चौके उन्होंने नमबर एक और राउंडर एशले कारडनर को भी लगाए और इसी के साथ टीटी इतिहास में लगातार साथ गेंदों पर साथ चौके लगाने वाली हर्मन प्रीत कौर पहली बल्लेबास भी बन गई है इससे पहले मैंस और फुमेंस को मिला कर भी केजी बल्लेबास ने ये कमाल नहीं किया था इससे पहले आस्टेलिया की स्टेवी समित और भारत ने प्रितवी शो ने टी ट्विंटी क्रिकेट में लगातार च्छे गेंदों पर च्छे चौके लगाने का कमाल किया था पर हर्मन प्रीत कौर की खौफनाग बल्लेबाजी ने आज सभी को पीछे छोड़ दिया और इसने डवल्यू प्यल के पहले ही मुकाबले में एक नया एदिहास लिख दिया तो दोस्तों आप हर्मन प्रीत कौर की इस शांदार बल्लेबाजी और अद्बुद रिकौर को दसमें से कितने नमबर देंगे अपनी नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दे और ऐसी शांदार खबरों के लिए चैनल को सबस्क्राइब करना बिल्कुल न भूले धन्यवाद